जैसा भी होगा अपडेट मैं आप सबके साथ शेयर करूँगी। मतलब लोग इतना गिर गिर रहे हैं, इतना लोग गिर रहे हैं कि उनको समझ में ही नहीं आ रहा कि वो कितना गिर रहे हैं। हेलो, कैसे हो आप सब? तो अभी मैं कोई आपके साथ ब्लॉग वीडियो शेयर नहीं करने वाली हूँ। मैं अभी सुबह के, मैं टाइम देख के आपको बताऊँ तो साढ़े सात हो रहे हैं और मैं भी थोड़े टाइम पहले जगी हूँ और ये वीडियो आज की ही है और आज ही ये वीडियो जा रही है। और बस दो मिनट का समय लेके मेरी वीडियो को सुन लीजिएगा ज़रूर और बहुत लंबी वीडियो नहीं है। क्या है कि कुछ दिन पहले मेरे को आ, कुछ दिन पहले तक मैं फ़ेसबुक पे एक्टिव हुई, मतलब मेरे फ़ेसबुक पे एक ही पेज है Gaon ki Shanti के नाम से, जिसको मैं चलाती हूँ और उस पर वीडियो अपलोड करती हूँ अपने ब्लॉग की, क्योंकि मेरे को बहुत सारे लोगों ने बोला कि शांति आप फेसबुक पे एक्टिव हो जाओ, और मैंने कभी भी प्रमोट नहीं किया है, ना मैंने कहीं लिंक दिया है अपना कि मुझे फॉलो करो, क्योंकि मैं बहुत सारी चीज़ों को हैंडल नहीं कर सकती हूँ कि आ, चलो मैं फेसबुक भी हैंडल करूँ, बस मैं अपनी ब्लॉग उस पर अपलोड कर देती हूँ। तो किसी ने मेरी एक फ़ेक आईडी बनाई है Gaon ki Shanti के नाम से, जिसका स्क्रीनशॉट मैं यहाँ पे लगा रही हूँ, और उनको मैंने जाके पर्सनली मैसेज भी किया कि आप ये आईडी डिलीट कर दो, क्योंकि मैं नहीं चाहती कि मेरी पर्सनल चीज़ों को आप मुझ मुझसे बिना इजाज़त के आप फेसबुक पे अपलोड करें, आप लड़की हो या लड़का हो। डिट्टो उन्होंने कॉपी किया है आपकी प्यारी Gaon ki Shanti, और मेरा जो व्हाट जो मेरा जो स्टॉक का जो मेरा बहुत ही पर्सनल मोमेंट है, मतलब अचीवमेंट है मेरे लाइफ का, उसकी फ़ोटो उन्होंने लगाई है डीपी में, आपको यहाँ पर मैं स्क्रीनशॉट दूंगी। और फिर उसके बाद उन्होंने ब्लॉग अपलोड किए जा रहे हैं, रील अपलोड किए जा रहे हैं, लड़का है कि लड़की मुझे नहीं पता है। हाँ, मैं ये वीडियो उन्हीं के लिए बना रही हूँ खासकर, और उन जैसे घटिया मानसिकता रखने वाले बहुत तमाम लोगों के लिए मैं ये वीडियो बना रही हूँ कि आप खुद की मेहनत तो करते नहीं है, किसी और की मेहनत बनी बनाई हुई चीज़ को उठाओ, कॉपी पेस्ट करो, डाउनलोड करो और अपलोड कर दो। मुझे ये बिल्कुल भी पसंद नहीं है। मैं बिल्कुल किसी को भी ये चीज़ अलाउ नहीं करती हूँ कि मेरी कोई भी वीडियो को उठाया जाए और उसको फेसबुक या फिर किसी भी सोशल मीडिया पे अपलोड किया जाए। और रम्या के पापा ने भी उनको अभी मैसेज किया हुआ है अपनी खुद की आईडी से, वो देखिए वो इतना मुझ पर चिल्ला रहे, इतना गुस्सा कर रहे थे। फिर मैंने बताया कि नहीं, फिर उन्होंने जाके उनको मैसेज किया हुआ है कि वो और रम्या के पापा जो भी जानते होंगे ओझा जी को, वो बहुत अच्छे से जानते होंगे कि वो क्या चीज़ है, और जो भी ये हैं या हैं, लड़का है कि लड़की, वो ज़रूर जानती होंगी या जानते होंगे, और शायद उनको पता नहीं है कि पता ही होगा ओझा जी के बारे में कि उनका उनका प्यार बहुत अच्छा है और उनका गुस्सा कैसा है। तो वो बहुत ज़्यादा गुस्से में थे।
फिर हम लोग पुलिस कार्रवाई करेंगे और ये बात सच है, बिल्कुल करेंगे और मुझे स्ट्राइक देना भी आ गया है। मैंने सीख लिया है कि फेसबुक पे स्ट्राइक कैसे देते हैं तो मैं वो भी कर सकती थी ये वीडियो बनाने से पहले, या फिर मैं तुरंत महिला हेल्पलाइन नंबर पे फ़ोन करके उनका यूआरएल दे के फेसबुक का उनको खट से पकड़ लेती कि वो कौन है, कहाँ से हैं। मैं सब कुछ कर सकती हूँ, लेकिन उसके बावजूद भी मैं ये वीडियो बना रही हूँ कि मैं उन सब चीज़ों में ना उलझूँ उससे पहले, क्योंकि आप तो मेरे हर ब्लॉग को उठा के डालते हैं या डालती हैं तो ये वीडियो भी आप तक पहुँचेगी। मतलब कि मैंने जब मैसेज किया उनको अपने Gaon ki Shanti वाले आ, मतलब फेसबुक की आईडी से तो उन्होंने मेरे को ब्लॉक कर दिया। क्योंकि उनको लगा कि अच्छा चलो मेरे को तो वो ब्लॉक कर देंगे फिर अपनी वीडियो अपलोड करते रहेंगे। वैसे भी मेरी कोई फेक आईडी भी नहीं है जैसे कई कई बार होता है लोगों की एक बैकअप आईडी बनाते हैं फिर फेसबुक लॉगिन। जी नहीं मतलब मेरा तो मैं क्या ही बोलूँ ना मेरा मतलब कि जीमेल भी मैंने अपने यूट्यूब के लिए जो देते हैं डिस्क्रिप्शन में वो काफ़ी टाइम बाद बनाया था तो मुझे कुछ उतना पहले पता नहीं होता था, लेकिन अभी स्ट्राइक देना जब वो वाला मामला हुआ था, मैंने सब कुछ सीख लिया। मैं चाहती तो मैं दे सकती थी, लेकिन फिर भी एक वार्निंग की तरह मैंने आपके लिए ये वीडियो बनाई है। और उनके जैसे तमाम लोग जो मेरी ही नहीं, किसी की भी वीडियो मतलब मेहनत करते हैं हम, आप जो लोग नहीं जानते हैं, जो लोग ब्लॉगिंग करते हैं, उनसे पूछिए कितनी मेहनत होती है। ये दो, चार या पाँच या दस मिनट या बीस मिनट की वीडियो नहीं होती कि हम आए, कैमरा लिए और बोले। जी नहीं, जो एक प्रॉपर जो ब्लॉगिंग होती है वो पूरे दिन का हमारा काम होता है, उसको बैठ के हम एक एक डेढ़ डेढ़ घंटा एडिट करते हैं। हमारी आंखें आपने देखी होगी, हमारी आंखें ख़राब हो जाती हैं, लाल हो जाती हैं, कितना इन्फेक्शन हो जाता है, चश्मा लग लग जाता है हमको। बहुत मेहनत के बाद हमारी एक वीडियो जो है वो जाती है। उसके पीछे बहुत बड़ा त्याग होता है, उसके पीछे क्या चीज़ें होती है वो कोई नहीं जानता है, सिर्फ वो वही क्रिएटर ही जानता होगा। जैसे कि ऑफिस में जाके कोई काम करता है आठ घंटे का, वैसे ही हमारा भी है। जो रोटी सब्जी हम नॉर्मली करते हैं, कोई एक अच्छी सी रेसिपी बनाने की हम हर रोज़ कोशिश करते हैं, उसके लिए एक सही ढंग से ट्राइपॉड को लेके जाके सेट करते हैं, उसमें कितने टाइम हमारा जाता है। घर परिवार को हम लोग मैनेज करते हैं, किसी को कोई चीज़ हमारी बुरी ना लगे और लग भी जाती है, हमें डांट भी सुनना पड़ जाता है, हमारा हमको टाइमिंग मैनेज करना पड़ता है। बहुत सारी चीज़ें झेलने के बाद एक वीडियो तैयार होती है जो यूट्यूब पे जाती है, और इसका मतलब ये नहीं है उससे आ, मैंने जब पिछली बार कि उन्होंने ऐसा किया था तो उन्होंने बोला कि मैं तो आपको फेमस ही कर रहा था, उससे मुझे अर्निंग नहीं, बात अर्निंग की नहीं है, मेरी पर्सनल थिंग की है। मेरी फ्रेंड की वीडियो जो हम जब हम दिल्ली गए थे वो तक उन्होंने उठा के फेसबुक पे अपलोड कर दिया है। अब वो अगर एक्शन ले लें, वो अगर एक्शन ले ले तो फिर आप सोचिए। मैं तो अभी ये वीडियो बना के समझाने की कोशिश कर रही हूँ एक बार, अगर वो एक्शन ले ले तो फिर तो बस हो गया। और वो बहुत ज़्यादा तेज़ है, वो खट से पता कर लेंगी, बस मेरे कहने या ना कहने का इंतज़ार वो कर रही हैं। अभी उनको I think पता भी नहीं होगा। तो इस तरह की चीज़ें आपने देखा होगा मैं अरम्या के साथ कभी वीडियो नहीं डालती हूँ। ऐसा नहीं कि मेरा बच्चे का कभी मन नहीं कर, आजकल तो बच्चों के आ, वो है खुद के उनके इंस्टाग्राम आईडी है, प्रोफ़ाइल है, ये है, वो है। और ऐसा भी नहीं है, लेकिन वो तक उन्होंने फ़ोटो और वीडियो अपलोड करी है, जो कि मैं बिल्कुल भी इजाज़त किसी को भी नहीं देती, किसी को भी नहीं देती हूँ मैं। मैं जब इन्फ्लुएंसर ऐसे काम करती हूँ, मेरी रील अगर कोई अपलोड करता है ना अपने पेज पे तो मुझसे पूछ के करता है, बिना पूछे ना मेरी रील भी कोई अपलोड नहीं करता है। और ये ना कानूनन जुर्म है, चाहे जो भी करता हो। अगर मैं ही किसी का करूँ तो मैं भी गलत हूँ, क्योंकि किसी की भी प्राइवेसी को इस तरीके से वो नहीं किया जा सकता। सोशल मीडिया पे इसका मतलब ये नहीं, मैं बिल्कुल भी इजाज़त नहीं दूंगी कि आप किसी की भी, मेरी आ, मेरे सिस्टर लोगों की, मेरे हस्बैंड की, मेरे बच्चे की, मेरे फ्रेंड्स की, आप किसी की भी वीडियो उठाओ और अपलोड करो, बिल्कुल भी नहीं दूंगी। और मुझे बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा है, बहुत ज़्यादा। मुझे गुस्सा ना कम आता है, आपने कभी मुझे गुस्से में बहुत ज़्यादा देखा नहीं होगा। मैं जब ना बहुत ज़्यादा घबराती है, परेशानी और सच में कुछ ऐसा होता है ना तो ही मुझे गुस्सा आता है। सो, आप ये वीडियो देखने के बाद आप उस आईडी को डिलीट कर दीजिए। नहीं करेंगे या नहीं करेंगी जो भी हैं आप, तो फिर जो कुछ भी होगा उसकी ज़िम्मेदार मैं बिल्कुल भी नहीं होंगी। और अम्मा के पापा ने तो मुझे मना किया कि रहने दो, वीडियो बना के इतना मौका देने की ज़रूरत नहीं है, अभी मैं फ्रेश व्रेश हो जाता हूँ, क्योंकि अभी सुबह का टाइम था। और ऐसे फ़ोन ओपन किए, उनको किसी ने स्क्रीनशॉट भेजा कि पता ही है आपको ये गांव है, यहाँ का माहौल, यहाँ का समाज बहुत दूसरी तरीके का होता है, बहुत सारी चीज़ें मैनेज करके चलनी पड़ती है, बहुत सारी चीज़ें सुननी और सहनी भी पड़ती है, इतना आसान नहीं होता है। मैं तो अपने रात का मतलब थोड़ा सा मैंने वीडियो भी शूट कर लिया था और मैंने बताया भी था पिछली वीडियो में कि कुछ सरप्राइज़ है हमारी लाइफ में और हम कुछ बहुत अच्छा हमारे लाइफ में हो रहा है या होने वाला है। बट जैसे मतलब मुझे लगा ना जब उन्होंने मेरे को ब्लॉक कर दिया तो मैं, मेरा दिमाग उतना चलता नहीं है। मैंने सोचा कि यार ये लगता है ना आईडी ही डिलीट कर दी, और मैं उनको बार बार जाके सर्च भी नहीं कर रही थी। मैं सोचा जब इन्होंने दिखाया तो मेरा मतलब कि मैं क्या ही बोलूँ आप सबको, मुझे गुस्सा आ गया, बस मैं इतना बता रही हूँ। जबकि क्रोध विनाश का कारण होता है, मैं क्रोध बहुत ज़्यादा मतलब कम करती हूँ, लेकिन कभी-कभी लोग इतनी हदें पार कर देते हैं। किसी भी क्रिएटर के का वीडियो उठाओ, बनी अपने खुद का मेहनत कर लो, खुद से कुछ भी कर लो, कुछ भी कर लो अपनी लाइफ में। ये क्या बात हुई कि अपने वीडियो किसी की भी उठाई और फटाक से फेसबुक पे डाल दिया, बहुत ईजी है। तो मैं आपसे बहुत प्यार और बहुत लहजे से बोल रही हूँ कि इस वीडियो को देखने के बाद, ये वीडियो मैं अभी अपलोड पे लगाऊंगी, मैं नहीं देखूंगी कि क्या टाइम है क्या नहीं है। हाँ, अपलोडिंग में थोड़ा एक दो घंटे लगेगा क्योंकि मेरे यहाँ नेटवर्क का बहुत प्रॉब्लम है। वही तो कि कितना मेहनत हम लोग करते हैं तब जाके हमारी वीडियो वो होती है, उसमें सेम वो कर रहे हैं, जैसे लगेगा ही नहीं कि फे, फेक आईडी है, सेम वो टाइटल, सेम वो थंबनेल, सेम वो वीडियो उठा के, सेम वो रील उठा के, मतलब शर्म नाम की चीज़ ही नहीं बची है। और चलो मैंने मना किया, मैंने मना किया तो उनको मान तो जाना चाहिए ना कि चलो उन्होंने मना किया है, लेकिन नहीं, ये बेशर्मी की सारी हदें पार करनी है।
सो इस वीडियो को मैं यहाँ पे ख़त्म करूँगी। जो भी मैंने थोड़ा सा ब्लॉग रिकॉर्ड किया होगा वो मैं इसमें ऐड कर दूँगी, आप लोग देख लीजिएगा। और इस तरीके की चीज़ें ना करिए किसी के साथ भी, बहुत सारी प्रॉब्लम मुझे तो होगी ही होगी, सामने वाले को भी हो सकती है जो इस तरह की हरकतें करते हैं। तो मिलते हैं, बस मैं वो क्लिप सारे ऐड कर दूँगी क्योंकि वो क्लिप है तो वो ऐड कर दूँगी आप सबसे। और बस मैं ये पूरी उम्मीद रखूँगी कि आप इस फेक आईडी को डिलीट करेंगे और आगे से किसी के भी साथ इस तरह की चीज़ें ना करेंगे। और जैसा भी होगा अपडेट मैं आप सबके साथ शेयर करूँगी। मतलब लोग इतना गिर गिर रहे हैं, इतना लोग गिर रहे हैं कि उनको समझ में ही नहीं आ रहा कि वो कितना गिर रहे हैं। ये वो क्लिप थी जो मेरे आ, मैंने वीडियो के लिए शूट किया हुआ था। और आ, बस हमको ना आ, बहुत जल्दी कुछ सरप्राइज़ हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं जो आप सबके साथ मैं शेयर करने वाली हूँ। यहाँ पे ये देखिए जीरे वाली चाय, जी हाँ जीरे वाली चाय कैसे बनती है अगर आप सबको जाननी है तो आप कमेंट करिएगा, मैं ज़रूर आप सबके साथ शेयर करूँगी। मैं चाय धीरे धीरे छोड़ने की कोशिश कर रही हूँ, इसलिए मुझे कुछ तो चाहिए, तो मैं जैसे कुछ ना कुछ ट्राई कर रही हूँ अच्छा अपने लाइफ में, क्योंकि आ, मैं आ, हम लोग आपको पता ही है कि कुछ ऐसा कर रहे हैं। आ, मेरे लाइफ में कुछ ऐसे मेडिकल इश्यूज़ हैं जिसकी वजह से मैं आ, चाय वगैरह मुझे छोड़ने के लिए बोला गया है, सो इसलिए मैंने चाय छोड़ने की कोशिश कर रही हूँ। यहाँ पे किचन की सारी स्लैब क्लीन कर दी है। तो मैंने वीडियो तो बहुत ज़ोर से स्टार्ट किया हुआ था, ये सोच के कि चलो इस वीडियो को मैं ऐसे शेयर करूँगी, वो शेयर करूँगी, बट ऐसा कुछ हो गया आपने देखा ही। मतलब इतना ज़्यादा गुस्सा आता है ऐसे लोगों की सोच पे और ऐसे लोगों की थिंकिंग पे, और इस तरीके की लोग जब हरकत करते हैं तो समझ नहीं आता है क्या करूँ। एक टब पूरा भर के बर्तन मैंने यहाँ पे धो के रख दिया है। और ये चीज़ अगर मैं रम्या के पापा को हैंडल करने को दे दूँ ना तो फिर वो बहुत जल्दी सुलझा सकते हैं, लेकिन पता नहीं क्यों मैं नहीं चाहती हूँ कि को किसी को कोई दिक्कत हो, किसी को कोई परेशानी हो। मेरा ऐसा ही नेचर है, इसलिए मैं पहले चाहती हूँ कि लोगों को मौके मिले ताकि वो सुधार करें अपने अंदर, क्योंकि लाइफ में सबसे गलतियाँ हो जाती हैं, मैं यही कहूँगी। और मैं निवेदन भी करूँगी कि वो डिलीट ही कर दे तो ज़्यादा ही सही रहेगा, और और कोई ऑप्शन है नहीं उनके पास। फिर पुलिस प्रशासन और साइबर में जाएगा ये चीज़।
कैसे हो आप सब? I hope कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो बस अभी किचन का काम ख़त्म किया और इतने सारे ये सुंदर सुंदर प्यारे प्यारे क्यूट क्यूट से बर्तन मैंने धुल के सब कुछ कर लिया हुआ है। और यहाँ पे देखिए मेरा ट्राईपोड सुबह यान विराजमान है यहाँ पे, और और मैं टीवी देख रही है। और अब मैं आ गई हूँ टन टन यहाँ पे ए भाई कहाँ मोबाइल बजता है? ओहो, अरम्या के पापा मोबाइल चला के गए हैं। जो रह रहे कि बज रहा है, नेटवर्क नहीं है तो जब टावर आ रहा है मतलब नेट चल रहा है तब वो चल रहा है। मैं तो डर ही गई। तब मैं कपड़े फोल्ड करूँगी और उसके बाद मैं बनाऊँगी शाम का खाना। और मैंने स्मूदी बनाई थी बट वीडियो शूट नहीं कर पाई। बहुत सारी चीज़ें डाल के अभी मैं जब नेक्स्ट टाइम बनाऊंगी ना तो आप सबके साथ शेयर करूँगी। तो अभी हमने दोनों ने, माँ बेटी ने स्मूदी पिया हुआ है। और यहाँ पे ये कपड़े फोल्ड कर दूँ। और मेरे घर देखिए रह रह के चल रहा है भाई, ऐसा वीडियो है। तो अभी मेरी वीडियो भी लाइव होगी थोड़े टाइम में। मैंने एडिटिंग करके तो शाम को ही कंप्लीट कर लिया था, तो कोई दिक्कत नहीं है। और चलते हैं। I hope कि आपका, आपको आज का ब्लॉग बहुत अच्छा लगेगा, पसंद आएगा तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करिएगा। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा।